हेलो एवरीवन, आज हम लोग स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट simple interest compound के एक्सरसाइज के क्वेश्चंस। ओके, चलो आपको दो फॉर्मूलेस याद होंगे स्टूडेंट्स। हमने कौन से फॉर्मूले देखे थे? I is equal to P into T into R upon hundred and the second one is your amount. Amount is equals to P bracket में one plus T into R upon hundred. ये दो फॉर्मूले हमने पढ़े थे, formula number one and formula number two. Amount का फॉर्मूला वैसे होता है ना, A is equals to P plus I, तो फर्दर सॉल्व करूँगा तो ये वाला फॉर्मूला बन जाएगा। चलिए हम लोग पहले क्वेश्चन पे आते हैं। 3500 का थ्री इयर्स का लिए 12% पे क्या होगा? तो I is equal to 3500 into twelve into three by hundred. तो अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ स्टूडेंट्स तो इट्स 35 इंटू ट्वेल्व इंटू थ्री, तो वैल्यू इज ट्वेल्व सिक्सटी। वैल्यू कितनी आ रही है? Twelve sixty. Twelve sixty option कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन। आंसर दीजिए ए ऑप्शन 1260। नेक्स्ट वन, क्या पूछा है अब आपसे? आई विल बी। क्या पूछा है? आई विल बी। पी दे रखा है, टी दे रखा है, आर दे रखा है, तो 5000 into T 4.5 into fifteen upon hundred. ये लिखने की जरूरत है, आप सीधे कैलसी से भी करेंगे तो भी आपका आंसर क्या आ जाएगा स्टूडेंट, आपका डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा। तो जो वैल्यू आ रही है वो आ रही three three seven five. Option is your A three three seven five. Next one, अब आपको क्या दे रखा है? पी दे रखा है, टी दे रखा है, आई दे रखा है, आर निकालना है। तो I is equal to P into T into R upon hundred. I कितना है? 300, पी कितना है? 5000, टाइम कितना है? 1, आर अपॉन हंड्रेड। ये कट किया, ये जीरो से जीरो कट हुआ, तो आर इज इक्वल्स टू कितना आ गया? 6। तो answer is your 6%। Answer is your 6%। Okay, यहाँ पी दे रखा है और ए दे रखा है और आपसे क्या पूछे? आई पूछे। क्या पूछे? आई। तो आंसर हो जाएगा 72 माइनस 45, तो कितना होता है? 2700। तो आंसर इज योर डी 2700। ओके, अब आपसे क्या पूछा है? Rate percent per annum simple interest will be, simple interest will be. तो अमाउंट में से अगर मैं प्रिंसिपल माइनस कर दूं तो आपको पता ना, A is equals to P plus I. A कितना है? 16500, पी आपका कितना है? 12000 प्लस आई। तो जो आई की वैल्यू हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी? 4500। I is your 4500। तो आई की वैल्यू होगी। अब हमको रेट परसेंट निकालना है, क्या निकालना? रेट परसेंट। तो I is equal to P, P आपका, चलो आई भी पता ना आपको, आई आपका 4500 है, पी आपका 12000 है, P into T, T आपका 2.5 है, आर आपको निकालना है अपॉन 100। तो स्टूडेंट्स अगर मैं आपसे करूँ तो डबल जीरो डबल जीरो तो यहाँ कैंसिल ही कर लेते हैं हम लोग। ओके, 4500 divide by 2.5 divide by 120, तो वैल्यू is your 15, तो आर की वैल्यू आ रही है आपके पास 15%। तो answer is your A 15%। I think ये वाला क्वेश्चन भी इजीली आपसे सॉल्व हो जाएगा। डन स्टूडेंट्स, चलो नेक्स्ट वन स्टूडेंट्स हम लोग बात करते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर, uh, 6, आपको पी दे रखा है, आपको आई दे रखा है, आपको आर दे रखा है एंड आपको क्या निकालना, नंबर ऑफ ईयर्स। तो स्टार्ट करें student, I 2500, I is equal to P into T into R upon 100। Double zero double zero cancel, इस डबल जीरो ये डबल जीरो पे कैंसिल, 25 डिवाइड बाय 12.5, तो आंसर कितना हो जाएगा 2 ईयर्स। तो answer is your B 2 years. Hope यहाँ तक तो क्वेश्चन बहुत इजी थे, बहुत इजीली अप्रोच हो गए होंगे। अगर आपने जब क्वेश्चन किए होंगे एक्सरसाइज के तो 1 2 6 तो बहुत इजीली हो गए होंगे। यस स्टूडेंट्स, हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे। तो स्टूडेंट्स में क्या देखा, देखो principal is your 8500, amount is your 10200, तो इंटरेस्ट कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स आपका 1700। बस सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं स्टूडेंट्स हम लोग। आई 1700, पी आपका 8500, पी इंटू टी, टी आपको निकालना है इंटू 12.5 अपॉन 100। इससे इसको कैंसिल, जब हम डिवाइड करें तो टी की वैल्यू आएगी स्टूडेंट आपकी, टी की is your 1.6 year. अब 1.6 ईयर है स्टूडेंट, आपका आंसर आ रहा है 1.6 ईयर। देखो 1 ईयर तो पूरा है, 1 ईयर तो पूरा है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। अब मैं क्या करूं, जो 0.6 ईयर है उसको भी मंथ में कन्वर्ट करूं तो 0.6 इंटू 12 करने पे आता है 7.2, तो the answer is your 1 year 7.2 months. इसका बेस्ट आंसर होगा 1 ईयर 7.2 मंथ्स। तो आपको देखा ना, सो 7.2 मंथ्स कर लेना, या फिर इसको अप्रॉक्स लिख सकता हूं मैं 1 ईयर 7 मंथ्स अप्रॉक्स, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा A. Next one, the sum required to earn a monthly interest of rupees 1200 at 18% per annum will be, okay. सबसे पहले हम rate of interest I is your 1200, P आपको निकालना है, टाइम आपका 1 मंथ है, ईयर में कन्वर्ट करेंगे। मैंने आपको सिखाया था लास्ट वीडियो, अगर आपने देखा हो तो। आपकी यूनिट सेम होनी चाहिए, आपकी टाइम की और रेट ऑफ इंटरेस्ट की दोनों की यूनिट क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। It's one by twelve into eighteen by hundred, ठीक है। जब हम उसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व करेंगे, जैसे ये तो आपका थ्री बाई टू, अब जब सॉल्व करेंगे ना 1200 into two into hundred upon three, और the answer is your 80,000। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी 80,000। ये चीज क्लियर है क्या? That's great. Next one.
Is sum of money amount to rupee, uh, rupees 6200 in 2 years, दो साल में 6200 हो रहा है एंड 7400 इन 3 इयर्स। बेटा देखो दो साल में दो साल का इंटरेस्ट इंक्लूडेड होगा और तीन साल में तीन साल का इंटरेस्ट इंक्लूडेड होगा। तो मैं ऐसा लिख सकता हूं 2 इयर्स के लिए 6200 is equals to principal plus 2 year interest and तीन साल के लिए 7400 is equals to principal plus 3 year interest. Minus करेंगे, माइनस माइनस माइनस, तो P से P चला गया, three I minus two I कितना होता है, I is equal to 1200। तो जो I की वैल्यू आ रही है, I is equal to कितना आ गया आपका 1200 आ गया। I की वैल्यू कितनी आ गई 12, एक साल का इंटरेस्ट कितना है 1200, डन। एक साल का 1200 है, तो इसमें से अगर मैं दो साल का इंटरेस्ट माइनस कर दूं तो 6200 माइनस 2400 तो आपका 3800, तो आपका क्या आ गया प्रिंसिपल। तो ऑप्शन ए में 3800 दे रखा है। और अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना है 1200 डिवाइड बाय 3800 इंटू 100 करने पर जो आंसर आएगा वो 31.57 अप्रोक्स आएगा। तो answer is your A, done. चलिए ये चीज क्लियर है क्या? नेक्स्ट वाला क्वेश्चन मूव करते हैं हम लोग। A sum of money double itself in 10 years, the number of years it would be triple itself. देखो पहले मैं इसको बड़े ओरली करके दिखाता हूं, फिर चाहे तो मैं इसको फॉर्मूला बेस्ड मैथमेटिक्स से भी कर सकता हूं। एक पैसा 10 साल में डबल हो रहा है, एक पैसा 10 साल में क्या हो रहा है डबल। मेरे पास 1 लाख रुपए, 1 लाख रुपीस है मेरे पास, कितना है 1 लाख रुपीस। और 1 लाख रुपीस 10 साल में 10 इयर्स में कितना हो रहा है 2 लाख रुपीस। 1 लाख रुपए आपने बैंक में डिपॉजिट किए और वो 10 साल बाद 2 लाख रुपए हो जाते। A sum of money double itself in 10 years, कोई पैसा 10 साल में डबल हो रहा है तो मुझे बताओ आपने कमाया कितना? 10 साल बाद एक का 2 लाख रुपए हो गया तो 1 लाख रुपए तो आपको खुद का था, कमाया कितना 1 लाख रुपए, और कितने सालों में 10 सालों में ten lakh, sorry 1 lakh rupees in 1 lakh rupees in 10 years. हर साल कितना कमा रहे हो 10,000, हर साल कितना कमा रहे हो 10,000। ये चीज क्लियर है, simple interest. Okay, the number of year it would be triple itself, कितने साल में वो पैसा ट्रिपल हो जाएगा? अब देखो सुनना, आपका 1 लाख रुपए, अब आपको कितना करना है 3 लाख रुपए, आपको 1 लाख रुपए करना कितना है 3 लाख रुपए, डन। तो कमाना कितना है 2 लाख रुपए, कमाना कितना है 2 लाख रुपए, 2 लाख रुपए, और एक साल में कितना कमा रहा हो 10,000, तो 2 लाख डिवाइड बाय 10,000 कितना होता है 20 ईयर्स। तो इसका क्वेश्चन आंसर हो जाएगा सी 20 ईयर्स। ये हमने इस क्वेश्चन को ओरली किया है, ओरली समझना बहुत अच्छी बात है, नहीं तो उसको बाय स्टेप में सॉल्व करो। चलो इस क्वेश्चन करते हैं।
मैंने प्रिंसिपल ले लिया hundred rupees, a sum of money double itself में अमाउंट कितना हो जाएगा टू हंड्रेड रुपीज, टाइम कितना है आपका थ्री इयर्स और रेट आपको निकालना है, और आई कितना हो जाएगा पी माइनस ए, तो I is your hundred. Done. आपका जो फॉर्मूला था I is equal to P into T into R upon hundred, तो hundred is equals to hundred into time, time दे रखा है आर आपको निकालना है अपॉन हंड्रेड, जीरो से जीरो, एक से एक कैंसिल, तो are is your ten percent. तो जो आर की जो वैल्यू थी वो आपकी कितनी आ गई टेन परसेंट, are की वैल्यू आ गई आपके पास टेन परसेंट। तो यहाँ तक हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाले, क्या निकाले रेट ऑफ इंटरेस्ट। अब आपको क्या देखा, the number of year it would be triple itself, amount को क्या करना है ट्रिपल करना है, टाइम आपको निकाल पता करना है, रेट अब आपका टेन परसेंट ऑलरेडी आप लोग सॉल्व कर चुके हैं। एंड इधर आई सौ को तीन सौ करना तो आई कितना होगा इंटरेस्ट टू हंड्रेड रुपीज, तो two hundred is equals to hundred time R ten by hundred, hundred से हंड्रेड कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तो time is your twenty years. Time कितना है ट्वेंटी ईयर्स, टाइम कितना है ट्वेंटी ईयर्स। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना हो जाएगा आपका twenty years. That's it students, hope so आपको टेन के टेन क्वेश्चन सॉल्व हो गए होंगे। Thank you students, thank you so much.